StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पाकिस्तान की हालत इस समय अब भगवान भरोसे है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि आगे क्या होगा ये किसी को नहीं पता। मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। देखिए, पाकिस्तान में जो अभी परसों इलेक्शन हुआ था उसका जो लेटेस्ट रिजल्ट सामने आया है, जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब यहां पर आप देख सकते हो कि 265 सीट्स जहां पर इलेक्शन हुए थे उसमें से लगभग 250 सीट्स का रिजल्ट सामने आ चुका है। तो एक ना समझ से भी अगर आप पूछोगे कि ये रिजल्ट का नतीजा क्या रहा है तो आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा कि जो इंडिपेंडेंट हैं, जो कि बैक किए गए हैं बाय पीटीआई, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्टी है Imran Khan की, उनको लगभग 100 के आसपास सीट्स मिली हैं। देखो मेजॉरिटी तो वैसे अगर आप देखोगे तो 133 के आसपास चाहिए, राइट। लेकिन यहां पर पीटीआई की जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं, क्योंकि Imran Khan को जेल में डाल दिया गया, उनके पार्टी को बैन कर दिया गया, उसकी वजह से उनके जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिपेंडेंट के तौर पर इस इलेक्शन में खड़े हुए थे और ये साफ दिख रहा है कि उनको सबसे ज्यादा मेजॉरिटी मिली है। लेकिन अगर आप देखोगे यहां पर तो Nawaz Sharif claims win without majority, ये हालत इस समय पाकिस्तान में देखने को मिलेगी और इसका एक बहुत बुरा असर आपको पाकिस्तान पर मिलेगा देखने को। मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा इकोनॉमिक वे में या फिर किस तरह से ये सारी चीजें हो रही हैं। और ध्यान रखिएगा, ये, ये इलेक्शन का रिजल्ट तब आया है जब बहुत सारे इल्जाम लगे हैं पाकिस्तान के ऊपर कि वहां पर धांधली की गई है इलेक्शन में, मतलब कि ये कोई fair and free and fair election नहीं हुआ, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलो इसको डिस्कस करते हैं, एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है, प्रेजेंट में सिचुएशन क्या है, आरोप क्या लगे हैं, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं हमारा फाउंडेशन बैच ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको मिलेगा। और आज आखिरी डेट है, अगर आप एस I P plus लेना चाहते हैं, अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं इस साल 26 मई को जो होने वाला है, तो वो क्रैक करने में ही आपका आसानी करेगा। और इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए प्रेजेंट में सिचुएशन ये है पाकिस्तान में कि दोनों फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, चाहे Nawaz Sharif हो या फिर Imran Khan, दोनों ने ही यहां पर विक्ट्री डिक्लेयर कर दिया है। और दोनों का कहना है कि जो इलेक्शन का रिजल्ट सामने आया है उसमें लोगों ने उनको समर्थन दिया है। और जैसा कि मैं आपको पहले बता रहा था कि Imran Khan को इस समय जेल में डाल दिया गया। आपको पता है Imran Khan के रिश्ते पाकिस्तान आर्मी के साथ बहुत ज्यादा खराब हो गए थे, इसको देखते हुए उनको एक तो जेल में डाला गया, फिर उनकी जो पार्टी है उनको पार्टी से लड़ने नहीं दिया गया, उनके पार्टी का जो चिन्ह है बल्ला, बैट, ठीक है, तो वो उनका उनसे छीन लिया गया। तो इसकी वजह से क्या हुआ, Imran Khan के पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिपेंडेंट के तौर पर लड़े हैं। और जैसा कि मैं आपको दिखा रहा था अभी रिजल्ट में कि कैसे ये जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं उनकी संख्या सबसे ज्यादा है, शायद पहली बार ऐसा देखने को मिलेगा कि कोई पार्टी को सबसे ज्यादा सीट ना मिलकर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को देखने को मिल रहा है। और इसीलिए अगर मैं आपको बताऊं तो Imran Khan ने जेल से ही, जी हां इस समय वो जेल में है, उसके बावजूद उन्होंने एआई की मदद से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से यहां पर वीडियो क्रिएट करके सर्कुलेट किया है। आ, उनकी जो पार्टी का ट्विटर अकाउंट है उस सभी में आपको इनका जो पूरा वीडियो है वो देखने को मिलेगा। और उन्होंने भी क्लेम किया है कि उनकी जो पार्टी है PTI, they have won a landslide victory despite crackdown on his party. Despite army ने चाह कर भी वो इस समय मजबूर है। तो सबसे बड़ी हार आप इस समय कह सकते हैं कि इस समय आर्मी की हुई है, क्योंकि आर्मी पूरी की पूरी तरह से यहां पर Nawaz Sharif के साथ खड़ी हुई थी। आर्मी इस समय चाहती थी कि Nawaz Sharif को ही प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए और Nawaz Sharif लंदन में थे, आपको पता है उनके ऊपर कई सारे केसेस चल रहे थे, उनको तुरंत पाकिस्तान बुलाया गया इलेक्शन के पहले, सारे जो केसेस हैं उनसे विड्रॉ कर लिए गए और मोस्ट प्रॉब्ली यही प्राइम मिनिस्टर बनने वाले थे। खैर ये आगे बनेंगे, क्योंकि भले ही कुछ भी हो जाए, कैसा भी इलेक्शन रिजल्ट आ जाए, जो आर्मी चाहती है वैसा ही होने वाला है। लेकिन आपको एक चीज समझना है कि कोई भी पार्टी को इस समय ओवरऑल मेजॉरिटी नहीं मिली है, क्योंकि मेजॉरिटी लाने के लिए, जैसा मैं आपको कह रहा था, टोटल 265 सीट्स पर इलेक्शन हुआ है, मेजॉरिटी के लिए आपको 133 सीट्स की आवश्यकता थी। तो यहां पर Nawaz Sharif की जो पार्टी है पीएमएलएन, उनको 71 सीट्स अभी तक देखने को मिल रहा है, और जो यहां पर भुट्टो की पार्टी है पीपीपी, उनके पास 53 सीट्स है। और यहां पर एक और चीज आपको समझना है कि क्योंकि ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, जैसे कि मान लो अगर ये पूरा पीटीआई होता, ठीक है, अगर उनकी पार्टी रिकॉग्नाइज होती, तब तो यहां पर कुछ भी नहीं, मतलब बड़ा मुश्किल होता आर्मी के लिए। लेकिन क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है तो अब आपको समझना है कि यहां पर हॉर्स ट्रेडिंग के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। यहां पर क्या होगा, बहुत सारे जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं उनको लालच दिया जाएगा, पैसा दिया जाएगा, ताकि वो यहां पर कोएलिशन गवर्नमेंट एक तरह से बना सके और फाइनली Nawaz Sharif को एक तरह से जो प्राइम मिनिस्टर का पद है वो यहां पर देने की कोशिश की जाएगी। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, यहां पर Nawaz Sharif इलेक्शन रिजल्ट अभी पूरा सामने भी नहीं आया था, उनको मेजॉरिटी नहीं मिली थी, उन्होंने बाहर आए और उन्होंने कहा कि they do not have the numbers to form a government alone. लेकिन उन्होंने अपने सपोर्टर से ये बोला क्योंकि हमारी पार्टी को सबसे ज्यादा वोट मिला है, वो ज्यादा सीट्स मिला है, और ये बात सही है, अगर आप पार्टी के तौर पर देखोगे तो उनकी पार्टी को सबसे ज्यादा सीट है, क्योंकि ये जो पीटीआई है Imran Khan की पार्टी, इनके तो जितने कैंडिडेट्स हैं वो इंडिपेंडेंट के तौर पर हैं, तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग उनके साथ जुड़े ताकि वो पाकिस्तान को डिफिकल्ट सिचुएशन से बाहर निकाल सकें। तो यहां पर अब अल्टीमेटली यही होने वाला है, मैं आपको बता दूं साफ साफ कि Nawaz Sharif को प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा और कई सारे इंडिपेंडेंट्स हो गए और साथ ही साथ भुट्टो वाली पार्टी उनको ज्वाइन कर लेगी और एक तरह से जो Imran Khan की पार्टी है ओवरऑल वो बिखर सी जाएगी, उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में इस समय जो भी इलेक्शन हुआ है उसमें धांधली के बहुत बड़े आरोप लगे हैं। यहां पर इनफैक्ट जो Imran Khan है, जब वो अपना मैसेज दे रहे थे वीडियो वीडियो में, उन्होंने कहा कि I trusted that you all would come out to vote, और आपने मेरा दिल जीता है, आपने हमारा ट्रस्ट जीता है, and you have shocked everyone. और ये बात बिल्कुल सही है, शायद किसी ने नहीं सोचा था कि Imran Khan की पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं वो इतनी बड़ी संख्या में जीतेंगे। और इसीलिए यहां पर क्या हो रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज्यादा आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने धांधली की है इसके अंदर। इनफैक्ट आप देख सकते हो यहां पर जो Imran Khan की पार्टी है पीटीआई, उन्होंने प्रूफ भी दिया है इसको लेकर। देख सकते हैं यहां पर उन्होंने कहा है कि the number of total valid votes is greater than total number of votes casted. ये नीचे अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि टोटल नंबर ऑफ वोट्स कितने डाले गए थे, two lakh ninety three thousand six ninety three. एक पर्टिकुलर सीट्स के ऊपर, सीट के ऊपर दो लाख तिरानवे हजार वोट डाले गए थे, लेकिन वैलिड कितने हुए हैं वोट, ये आप देखिए टू लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड। कहते हैं ना कई बार आप जब धांधली करते हो, कोई गलत काम करते हो तो आप पकड़ा जाते हो, तो वो जो वैसा ही आपको यहां पर देखने को मिलेगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि जितना वोट्स गिरा है, जितना वोट्स डला है, उससे ज्यादा वैलिड वोट्स की काउंटिंग हो जाए? ऐसा तो हो नहीं सकता। ये आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक और प्रूफ दिया गया कि देखिए कैसे यहां पर ज्यादातर वोट्स को रिजेक्ट किया जा रहा है। मतलब आप सोचिए जितना भी वोट्स डला उसमें से सोलह हजार वोट्स को reject, six point five percent of votes reject कर दिया गया। तो कई इस तरह के प्रूफ जो है वो Imran Khan की पार्टी ने सबमिट किया है, ट्विटर पर डाला है, लोगों को बताया है। और इसीलिए आप देखोगे तो अमेरिका में भी बहुत सारे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उन्होंने इसको लेकर वॉइस रेस किया और कहा है कि this is critical moment for Pakistan, I am deeply concern कि जो एविडेंस सामने आ रहे हैं, जिस तरह से मिलिट्री इंटरफेयर कर रही है और धांधली कर रही है रिजल्ट को पलटने की, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और साथ ही साथ उन्होंने तो कहा है, आर ओ खन्ना जो कि कांग्रेसमैन है अमेरिका के अंदर, उन्होंने कहा है कि US should not recognise a winner until all the facts are investigated. जब तक पूरा फैक्ट सामने नहीं आ जाता यूएस को डिक्लेयर नहीं करना चाहिए, यहां पर रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए। अगर कोई भी विनर, अगर मान लो Nawaz Sharif बनते हैं, जब तक ये प्रूव नहीं हो जाता कि वो सही तरीके से बने हैं प्राइम मिनिस्टर, तब तक रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए। लेकिन होता क्या इंटरनेशनल रिलेशंस में, देखिए एक बार जब ये सारी चीजें हो जाती हैं तो अल्टीमेटली यहां पर बाकी देशों को भी उसको लीडर मानना ही पड़ता है। You can't do much about it. जैसे कि फॉर एग्जांपल अफगानिस्तान में देखिए क्या हुआ, इलेक्टेड जो सरकार थी उसको हटा दिया गया, तालिबान वहां पर आ गई। भारत भी पहले तालिबान को पूरी तरह से रिकॉग्नाइज करने से मना ही कर दिया था, लेकिन धीरे धीरे क्या हो रहा है कि हम यहाँ पर कंफर्ट होते जा रहे हैं। हम यहाँ पर देख रहे हैं अपनी सुरक्षा के लिए कि अगर हमारा बातचीत नहीं होगा तालिबान के साथ तो ये भारत के लिए मुसीबत हो सकती है। तो यहाँ पर अल्टीमेटली बहुत सारे इश्यूज होते हैं जिसको देखकर जो कंट्रीज अपने फेवर में वर्क करती हैं। खैर यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो डिले हुआ है इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट होने वाला है। इनफैक्ट जो मूडीज इन्वेस्टर सर्विस है उन्होंने कहा था कि अगर रिजल्ट टाइम टाइम वे में आ जाता है, अगर सही तरीके से डिक्लेयर कर दिया जाता है, तो एक तरह से जो पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक समस्या है, जो पॉलिसी पैरालिसिस, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, वो काफी हद तक कम हो सकती है। लेकिन जितना ज्यादा डिले होगा रिजल्ट अनाउंस करने में, उतना ज्यादा पाकिस्तान को मुसीबत आएगी। और इसीलिए मैंने कल भी बताया था आपको कि पाकिस्तान के अंदर जो कराची स्टॉक इंडेक्स है उसमें भारी भारी गिरावट हुई थी। पाकिस्तान का जो सोवरेन बॉन्ड है वो बहुत तेजी से शार्पली यहां पर गिरा था, तो उनकी और ज्यादा इकोनॉमिक हालत खराब होती जा रही है। खैर अल्टीमेटली मैंने आपको बताया कि यहां पर कोलेशन गवर्नमेंट होने वाली है, लेकिन क्या कोलेशन गवर्नमेंट आने से पाकिस्तान की मुसीबत आ, क्या वो मुसीबत से बाहर निकल पाएगा? क्योंकि बहुत सारे लोगों का ऐसा कहना था कि पाकिस्तान में ये जो इलेक्शन हो रहा है तो वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे प्रॉब्लम से जो पाकिस्तान गुजर रहा है उनको वहां से बाहर निकाला जाएगा, जो इंस्टेबिलिटी आ रही है वहां से निकाला जाएगा। लेकिन अगर एक कोलिशन गवर्नमेंट आती है पाकिस्तान में, जो कि बहुत ज़्यादा चांस है, मैंने आपको पहले ही बताया Nawaz Sharif प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, उसके बावजूद भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स पाकिस्तान को फेस करना पड़ेगा। जैसे कि आईएमएफ से बेल आउट पैकेज वगैरह निकलवाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर दिखता है ना कि अगर आपके यहाँ स्ट्रांग गवर्नमेंट है, डिसीजन ले सकती है। अब कोलिशन गवर्नमेंट में कब गवर्नमेंट गिर जाए, कोई दूसरा प्राइम मिनिस्टर बन जाए, कुछ पता नहीं है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है would probably be unstable, weak and the big loser will be the army। ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है कि इसमें जो सबसे बड़ी लूजर सामने आई है वो है आपका पाकिस्तान की आर्मी। तो देखते हैं आगे क्या होता है इसको लेकर, Nawaz Sharif से रिलेटेड क्या खबर आती है, आपका क्या सोचना है इसको लेकर कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं which feature of Indian constitution is not taken from American constitution? आपको बताना है इन चारों में से कौन सा फीचर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं लिया गया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। और इसका जो राइट आंसर है आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।